नगली पुना पुलिया पर दिल्ली जल बॉर्ट का पानी बर्बाद किया जा रहा दिल्ली स्वरूप नगर एरिया की नंगली पुना पुलिया पर बह रहा पानी दिल्ली जल बोर्ड की पाइपलाइन से बह रहा है पानी हजारों लीटर पानी बर्बाद हो रहा है जबकि दिल्ली में पानी की किल्लत भी कई इलाकों में देखी जाती है लेकिन यहां दिल्ली जल बोर्ड के कर्मचारी ही इस पानी को बर्बाद करने में लगे है स्थानिय लोगों ने बताया कि अक्सर यहां इसी तरह पानी चलता है जो कि कुछ घंटे तक इसी तरह पानी को खोल कर छोड़ दिया जाता है यह उन्हें भी पता नहीं कि आखिर क्यों इस पानी को इस तरह बर्बाद करते हैं जैसा कि फोटो में दर्शाय गया है लेकिन यह पानी की दिल्ली जल बोर्ड के लोग यहां आते हैं उस पानी को खोल कर चले जाते हैं ऐसा स्थानिय दुकानदारों का कहना है राजबीर गमचा डाले स्थानिय दुकानदार ने बताया कि दो से तीन दिन में इसी तरह पानी का वाल खोल कर चले जाते हैं विश्नुस्थान निवासी एक तरफ दिल्ली में पानी की मारामारी होती है वहीं दूसरी तरफ यहां पानी की बरबादी आए दिन की जाती है इस पर प्रतिबंद लगाना चाहिए अपना नाम अदिए पानी बैरा यह कब से बैरा और कब-कब बैता है इसी तरह पानी को चालू कर लोगते है कितिनी देर लग पानी इस तरह बैता है इसके बाब जोदी भी मली का भी गवार खुल देता है यह जो मिदो तरह पानी नाडे में जा रहा है तो कहले के पानी की बेश्टी जाना आप लूगों ने एक तरफ दिली में पानी की कमी है तो दूसी तरह इस तरह पानी को बरबाद के जाना है आपका अलाम में नम विशन विशन यह पानी की जो परवादी हो रही है इसको क्या कहेंगे आप अब जर्बोड के आदमी इस माल को खोले से ले जाता है फिर अन्य लोग जर्ब यह तसार बना ने किस्ने खोला किस ने खे तो लिए अपना दी फुला है यह आज फुला है पहली विया अपने लिए हमने ताभी पहली बार इखा तो यह जाओ भर देखा यह अज आज अभी लगाए अज़े